Everyone, myself Manisha, welcome to MLT Education Point. आज का हमारा टॉपिक है माइकोबैक्टीरिया ट्यूबरकुलोसिस। टीबी के बारे में आपने सुना ही होगा, तो आज इसके बारे में हम डिटेल में पढ़ेंगे। माइकोबैक्टीरिया ट्यूबरकुलोसिस, जिसे हम Microbacterium Tuberculosis भी कहते हैं। बात करते हैं आगे डेफिनेशन की, तो tuberculosis is the infectious disease. क्या है ट्यूबरकुलोसिस? जो है वो एक इन्फेक्शियस डिसीज़ है जो कि एक बैक्टीरिया के द्वारा ट्रांसमिट होती है। बैक्टीरिया का नाम है Microbacterium Tuberculosis या माइकोबैक्टीरिया ट्यूबरकुलोसिस, जिसे हम ट्यूबरकल बैसिलाई भी कहते हैं। ठीक है, तो ट्यूबरकुलोसिस एक इन्फेक्शियस डिसीज है जो कि एक बैक्टीरिया के द्वारा कोज होती है। उस बैक्टीरिया का नाम है माइकोबैक्टीरिया ट्यूबरकुलोसिस या फिर ट्यूबरकल बेसिलाई, है ना। Mainly affect lung but other organ में भी इन्वॉल्व, यानी कि ये बैक्टीरिया जो है मेनली आपके कोई किस कौन से ऑर्गन को इफेक्ट करता है, तो सबसे ज़्यादा मोस्टली वो किसको, लंग को इफेक्ट करता है। बट उसके साथ साथ में अगर कंडीशन जो है वो ज़्यादा सीवियर हो जाती है, बहुत वीकनेस आने लग जाती है, कोई अदर बीमारी भी इसके साथ में अगर होती है, तो ये आपके अदर ऑर्गन को भी इफेक्ट कर सकती है, जैसे कि kidney, bone, brain, lymph node, इन ऑर्गन को भी इफेक्ट कर सकती है। तो ये जो लंग को इफेक्ट करती है तो अदर सिम्टम्स शो करेगी, किडनी को करेगी, किडनी को इफेक्ट करेगी तो अदर सिम्टम्स शो करेगी। इसी प्रकार अदर ऑर्गन को इफेक्ट करती है तो डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के सिम्टम्स जो है वो शो करती है। उसके बाद कैसे ये ट्रांसमिट होता है, तो ये पर्सन टू पर्सन ट्रांसमिट होता है विया ड्रॉपलेट। ठीक है, एक पर्सन से दूसरे पर्सन में कैसे ट्रांसमिट होगा, ड्रॉपलेट के द्वारा। जैसे कि एक पेशेंट है जिसको टीबी पॉजिटिव है, ठीक है, उसकी उसके अंदर Microbacterium Tuberculosis बैक्टीरिया है, प्रेजेंट है, और उसके पास में कोई अदर पर्सन खड़ा है, तो वो क्या करेगा, छींकेगा, बोलेगा, बात करेगा, खांसेगा, तो उसके मुंह से जो ड्रॉपलेट निकल रहा है, जैसे अपन बात करते हैं तो छोटे छोटे से पार्टिकल अपने मुंह से जो निकलते हैं, तो वो उसके द्वारा ये बैक्टीरिया जो है वो ट्रांसमिट हो सकता है। जैसे पॉजिटिव पेशेंट खड़ा है, वो अगर बात कर रहा है, छींक रहा है, खांस रहा है, तो उसके मुँह से जो पार्टिकल निकल रहे हैं, और तो वो पार्टिकल जो है वो एयर में भी कितना मतलब कई घंटों तक प्रेजेंट हो सकते हैं। जैसे कि उसने छींक दिया है, छींक के वो कहीं दूसरी ओर चला गया, बट वो जहाँ पे खड़ा था उस जगह पे वो पार्टिकल्स जो है, वो ड्रॉपलेट जो वो न्यूक्लियाई जो है वो प्रेजेंट हो सकती है कुछ आवर तक। ठीक है, जिससे कि जो अदर नॉन इन्फेक्टेड पर्सन है उसको भी वो बीमारी हो सकती है, अगर उसकी इम्यूनिटी वीक है, उसको किसी प्रकार की कोई बीमारी है तो। ठीक है, उसके बाद में जैसे मैंने अभी बताया कि एयर के थ्रू भी आपको वो ट्रांसमिट हो सकती है, ड्रॉपलेट के थ्रू तो होती है, बट एयर के थ्रू भी हो सकती है। एयर के थ्रू कैसे है, transmitted by inhalation of droplet while generated by coughing, sneezing और स्पीकिंग ऑफ इन्फेक्टेड पेशेंट। यानी कि कोई इन्फेक्टेड पेशेंट है जिसको ट्यूबरकुलोसिस है, तो उस इन्फेक्टेड पेशेंट के द्वारा जो ड्रॉपलेट, जो छींकने के द्वारा, जो ठीक है कफ के द्वारा, स्नीज के द्वारा या स्पीकिंग के द्वारा जनरेट हुए हैं, ठीक है, जैसे उसने छींक दिया है, वो बोल रहा है, उसके मुंह से जो ड्रॉपलेट निकले हैं, ठीक है, किसी इन्फेक्टेड पर्सन के द्वारा जो ड्रॉपलेट निकले हैं, अगर कोई नॉन इन्फेक्टेड पेशेंट जो है उसको इनहेल कर लेता है, इनहेल जैसे कि वो तो वहाँ पे छींक के चला गया, तो वो ड्रॉपलेट उसके मुँह से निकल के उस जगह पे एडेर हो गए हैं, रह गए हैं, तो वहाँ पे फिर से मतलब एयर में घूम रहे हैं, तो कोई नॉन इन्फेक्टेड पेशेंट आया, उसने इनहेल कर लिया, उसने सांस ली, उसके अंदर वो ड्रॉपलेट चले गए और उसको भी वो इन्फेक्शन हो सकता है। ठीक है, तो एयरबोर्न के द्वारा भी वो इन्फेक्शन हो सकता है। They are tiny droplet nuclei, यानी कि ड्रॉपलेट के अंदर जो छोटे छोटे से न्यूक्लियाई होते हैं, ठीक है, जो कि less than five micrometer in size के होते हैं, remain in air for several hour. मैंने अभी अब आपको बताया कि ये जो एयर में जो है वो कुछ घंटे तक रह सकते हैं प्रेजेंट। ठीक है, उसके बाद जो न्यूक्लियाई है पर कफ में कितनी न्यूक्लियाई होती है, तो थ्री थाउजेंड जो है वो न्यूक्लियाई पर कफ में प्रेजेंट होती है। उसके बाद इस कैरेक्टरिस्टिक की बात करें इस ट्यूबरकुलोसिस की, तो दे आर नॉन मोटाइल, यानी कि ये क्या होते हैं, नॉन मोटाइल होते हैं, यानी कि इनमें फ्लैजिलम नहीं प्रेजेंट होता है, ये एक जगह से दूसरी जगह मूव नहीं कर सकते हैं। यानी कि कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं जो कि एक जगह से चल के दूसरी जगह जा सकते हैं, क्योंकि उसमें क्या प्रेजेंट होता है, फ्लैजिलम प्रेजेंट होता है, फ्लैजिलम जो कि इसमें नहीं प्रेजेंट होता है, इसलिए ये नॉन मोटाइल होता है। वीकली ग्राम पॉजिटिव, कुछ बैक्टीरिया जो होते हैं वो ग्राम नेगेटिव होते हैं, ग्राम पॉजिटिव होते हैं, तो ये जो है वो वीकली ग्राम पॉजिटिव जैसा शो होता है। उसके बाद नॉन कैप्सुलेटेड होता है, इसके अंदर कोई कैप्सूल प्रेजेंट नहीं होता है। नॉन स्पोरिंग होता है, यानी कि स्पोर फॉर्मिंग बैक्टीरिया नहीं होता है। जब हम बैक्टीरिया आगे आगे पढ़ते जाएंगे तो हमको समझ में आ जाएगा कि स्पोरिंग क्या होता है, कैप्सुलेटेड क्या होता है। अभी इसकी बात करते हैं तो दे आर ऑब्लिगेट एरोब्स, ये क्या होता है, ऑब्लिगेट एरोब्स होता है। Curved rod shaped bacteria, curved shape का होता है और रोड शेप का होता है। रोड यानी कि ये इस तरीके से होता है, ठीक है। कुछ बैक्टीरिया ऐसे होते हैं, कुछ ऐसे जिगजैग शेप में होता है, तो इसी प्रकार ये कौन सा होता है, रॉड शेप का बैक्टीरिया होता है। ठीक है, क्लियर है। अब हम बात करते हैं जैसे कि ट्यूबरकुलोसिस है तो वो आपकी अंदर इंटर होता है तो कैसे होता है, जैसे आपने इनहेल कर लिया तो वो इनहेल करने के बाद में आपके लैरिंग्स के थ्रू फिर ये ट्रेकिया में आ जाएगा। ट्रेकिया में अगर आपके लंग्स को इफेक्ट करता है, जिसे हम पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस कहते हैं, ठीक है, ह्यूमन को अगर इन्फेक्ट करता है, अफेक्ट करता है आपके लंग को, तो जिसे हम क्या कहते हैं, पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस। तो वो कैसे आता है, लैरिंग्स के तो आपके ट्रेकिया में आएगा, ट्रेकिया से आपके जाएगा वो ब्रोंक ब्रोंकाई में, ब्रोंकाई से फिर वो जाएगा आपके ब्रोंक्योल्स में, ब्रोंक्योल्स में जाने के बाद में आपकी उस ये जो एल्वोलाई है उसके अंदर जाके वो ट्रैप्ड हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पे जैसे मैंने बताया है, तो वो ट्रेकिया के थ्रू आपके कहाँ पे आएगा, ब्रोंक्योल्स, ब्रोंकाई में, फिर ब्रोंक्योल्स में, फिर वो एल्वोलाई में आके यहाँ पे ट्रैप्ड हो जाता है। उसके बाद में यहाँ पे कैविटी बन जाती है, कैविटी बनते बनते कंडीशन अगर ज़्यादा सीवियर हो जाती है तो धीरे धीरे वो ब्लड स्ट्रीम के थ्रू आपके अंदर ऑर्गन को भी इफेक्ट कर सकती है। उसके बाद में आप बात करते हैं हम इसकी क्लासिफिकेशन की। ट्यूबरकुलोसिस जो है वो दो टाइप्स का होता है, पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस और एक्स्ट्रा पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस। जिसमें पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस की बात करें तो ये भी दो टाइप्स का होता है, प्राइमरी ट्यूबरकुलोसिस और एक होता है secondary tuberculosis. Primary tuberculosis due to initial exogenous infection with tubercle bacilli, यानी कि आपको फर्स्ट वन जो इन्फेक्शन होता है, जैसे आपको पहले से कोई टीबी की बीमारी नहीं थी, किसी प्रकार का कोई सिम्टम्स इस तरीके का शो नहीं होता था, आपको अभी अभी जो है ये तुरंत आपको ट्यूबरकुलोसिस हुआ है, जैसे कि किसी आप इन्फेक्शियस पेशेंट के कांटेक्ट में आए हो और वो ड्रॉपलेट जो है आपने इनहेल किए हैं, तो वो जो ट्यूबरकुलोसिस होता है उसे हम कहते हैं प्राइमरी ट्यूबरकुलोसिस। अब secondary tuberculosis due to exogenous reinfection, आपको री इन्फेक्शन होता है, यानी कि आपको ये जो ट्यूबरकुलोसिस है आपकी बॉडी के अंदर इसके ड्रॉपलेट चले गए थे, आपके मैक्रोफेज ने जो है इसको किल करने की कोशिश करी थी पर वो किल नहीं कर पाती है और ये ट्यूबरकुलोसिस, ये बैक्टीरिया जो है वो डॉर्मेंट स्टेज में रह जाता है। और जब कभी आपकी इम्यूनिटी जो है वो वीक होती है या आपको कोई भी अदर टाइप का इन्फेक्शन होता है, कोई अदर बीमारी होती है, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि वो जो बैक्टीरिया डॉर्मेंट फेज में आपके मैक्रोफेज में पड़ा हुआ है वो एक्टिव फेज में आ जाता है। ये स्टेज में मैं आपको बताऊंगी, पहले आप ये ट्यूबरकुलोसिस के क्लासिफिकेशन के बारे में पढ़ लेते हैं उसके बाद में। तो ड्यू टू एक्सोजेनस इन्फेक्शन यानी आपको री इन्फेक्शन हो रहा है, पहले से ये बैक्टीरिया आपकी बॉडी के अंदर प्रेजेंट है या उसकी एक्टिव स्टेज में आ गया है, ठीक है, उसे हम कहते हैं सेकेंडरी ट्यूबरकुलोसिस। नेक्स्ट है अफेक्टेड मोस्टली चाइल्ड। ये प्राइमरी ट्यूबरकुलोसिस जो है वो मेनली किसको, चाइल्ड को इफेक्ट करता है, और सेकेंडरी ट्यूबरकुलोसिस जो है वो एडल्ट को इफेक्ट करता है, क्योंकि एडल्ट की इम्यूनिटी जो है वो क्या हो जाती है, वीक हो जाती है, इसलिए। उसके बाद affected lower and middle lung lobe, यानी कि ये जो लंग्स है उसके या मिडिल और लोअर लंग को इफेक्ट करता है। और सेकेंडरी ट्यूबरकुलोसिस है जिसे क्या होता है, रीइंफेक्शन जब होता है, एक्टिव स्टेज होती है, तो वो जो है अपर लोब को इन्फेक्टेड करता है लंग के। उसके बाद में मे बी शो सिम्टम्स, इसमें ये क्या क्या सिम्टम्स शो कर सकता है, जैसे कि नॉर्मली फीवर आ गया है या फिर कफ आता है, ठीक है, नाइट स्वेटिंग हो सकती है या फिर वेट लॉस भी हो सकता है। सेकेंडरी ट्यूबरकुलोसिस में टिश्यू डिस्ट्रक्शन हो सकता है, अंडरगोइंग नेक्रोसिस भी हो सकता है, या फिर अदर सिम्टम्स जो है सेम एज प्राइमरी ट्यूबरकुलोसिस। बाकी अदर सिम्टम्स जैसे कि फीवर हो सकता है, नाइट स्वेटिंग, वेट लॉस, ये तो होता ही है, बट उसके साथ में इसके होते हैं कि टिश्यू का डिस्ट्रक्शन होने लग जाता है अंदर ही अंदर और अंडरगोइंग नेक्रोसिस भी हो सकती है, ठीक है। तो ये तो हो गया क्लासिफिकेशन। अब हम इसके ट्रांसमिशन के बारे में बात करते हैं और उसकी स्टेज के बारे में बात करते हैं। बात करते हैं हम एक्स्ट्रा पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस की। अभी हमने देखा कि ट्यूबरकुलोसिस जो है वो दो टाइप्स का होता है, पल्मोनरी और secondary sorry extra pulmonary tuberculosis, जिसमें पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस हमने पढ़ा है कि प्राइमरी और सेकेंडरी ट्यूबरकुलोसिस। सेकंड था उसमें एक्स्ट्रा पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस। एक्स्ट्रा यानी कि नाम से समझ में आ रहा है कि आपके अदर ऑर्गन को इफेक्ट करेगा, पल्मोनरी यानी कि लंग्स को इफेक्ट कर रहा था, तो ये एक्स्ट्रा पल्मोनरी यानी कि पल्मोनरी के अलावा भी अदर ऑर्गन को इफेक्ट कर सकता है, जैसे कि affected other organ of body, जैसे कि लिम्फ नोड को इफेक्ट कर सकता है। अगर लिम्फ नोड को करेगा तो उसमें आपको painless swelling of painless swelling of lymph node यानी कि लिम्फ नोड में स्वेलिंग हो सकती है जो कि पेनलेस होगी, ठीक है। उसके बाद में टीबी ऑफ अपर एयरवे यानी कि आपके लेरिंग्स, फेरिंग्स, ट्रेकिया से होकर फिर वो आपके एल्वियोलाई में जाएगा तो वो लेरिंग्स, फेरिंग्स और एपिग्लोटिक्स को भी अफेक्ट कर सकता है। Genito urinary tuberculosis genital organ को इफेक्ट कर सकती है या फिर यूरिनरी ऑर्गन को भी इफेक्ट कर सकती है, जैसे कि रीना, रीनल और जेनाइटल ट्यूबरकुलोसिस कहते हैं। उसके बाद गैस्ट्रो इंटेस्टाइनल ट्यूबरकुलोसिस आपके जीआई ट्रैक्ट को इन्फेक्ट कर सकती है, स्टमक, ठीक है, इंटेस्टाइन को इफेक्ट कर सकती है, तो उसके कारण आपको डायरिया हो सकता है, एब्डोमिनल पेन हो सकता है। हार्ट को इफेक्ट कर सकती है तो चेस्ट पेन हो सकता है। उसके बाद में ब्रेन को कर सकेगी, अगर ब्रेन को इफेक्ट करेगी तो आपके बिहेवियर में चेंज हो सकता है।
स्केलेटल ट्यूबरकुलोसिस, स्केलेटल यानी कि आपके जॉइंट में पेन हो सकता है, हिप, नी और स्पाइन में स्वेलिंग हो सकती है, पेन भी हो सकता है। अगर अदर ऑर्गन को इफेक्ट करेगी तो सारे सभी के सिम्टम्स जो है वो अलग अलग शो होंगे। पैथोफिजियोलॉजी की बात करें तो पैथोफिजियोलॉजी में यानी कि किस तरीके से वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म आपकी बॉडी के अंदर इंटर होता है और कैसे आपकी बॉडी को इफेक्ट करता है, लंग्स को इफेक्ट करता है। तो देखते हैं entry of micro organism through droplet nuclei, यानी कि उस माइक्रो ऑर्गेनिज्म की एंट्री कैसे हो रही है, ड्रॉपलेट के थ्रू हो रही है। तो कोई नॉन इन्फेक्टेड पर्सन है जिसने वो ड्रॉपलेट को इनहेल कर लिया है, उसके बाद में bacteria is transmitted to alveoli through airway, यानी कि आपके एयर एयरवे के थ्रू, यानी कि ट्रेकिया के थ्रू कहाँ पे आ जाएगा वो, ब्रोंकाई, ब्रोंकियोल से वो एल्वोलाई में आ जाएगा, एल्वोलाई से फिर आपके लंग को इन्फेक्ट कर सकता है वो। तो एल्वोलाई में आने के बाद में वो deposition and multiplication of bacteria, यानी कि एल्वोलाई में आने के बाद में बैक्टीरिया का डिपोजिशन और मल्टीप्लिकेशन जो है वो स्टार्ट हो जाएगा। और जब इसका मल्टीप्लिकेशन स्टार्ट होगा तो हमारी इम्यूनिटी सेल्स जो है वो डेवलप होगी, वो आएगी, जैसे कि मैक्रोफेज और न्यूट्रोफिल। तो फेगोसाइट करेगी वो किसको, इस बैक्टीरिया को, ठीक है, phagocyte by neutrophil and macrophage, ठीक है। जब भी कोई फॉरेन पार्टिकल एंटीजन हमारी बॉडी के अंदर इंटर होता है तो उसके अगेंस्ट हमारी इम्यूनिटी जो है वो इम्यूनिटी सेल जो होती है वो उस बैक्टीरिया को, उस एंटीजन को किल करने का काम करती है। उसके बाद में देन एंटीबॉडी भी बनाती है। तो सबसे पहले कौन आती है, मैक्रोफेज आती है। तो इसमें मैक्रोफेज और न्यूट्रोफिल आएगी। न्यूट्रोफिल आएगी सबसे पहले उसको किल करने के लिए। अगर न्यूट्रोफिल जो है उसके मिशन में कामयाब नहीं हो पाई तो फिर मैक्रोफेज आएगी। तो मैक्रोफेज आई और मैक्रोफेज इस बैक्टीरिया को क्या करेगी, फेगोसाइट करने का काम करेगी। तो वो जितनी बैक्टीरिया, अगर मैक्रोफेज जो है अगर उसने सारे बैक्टीरिया को अगर किल कर दिया तो वो उसको क्या करेगी, पर्सन को इन्फेक्ट नहीं कर पाएगी और वो बच जाएगा। अगर मैक्रोफेज सारे बैक्टीरिया को किल नहीं कर पाया तो क्या होगा, माइकोबैक्टीरिया इनहिबिट द मैक्रोफेज, यानी कि वो माइकोबैक्टीरिया जो है आपकी बॉडी के अंदर आया है वो उस मैक्रोफेज को इनहिबिट करेगा। क्यों, फॉर फेगोलाइसोसोम, यानी कि मैक्रोफेज का काम क्या है, उस बैक्टीरिया को किल करना। तो ये माइक्रो ये बैक्टीरिया ही उस मैक्रोफेज को रोक देगा ताकि वो उस बैक्टीरिया को किल नहीं कर पाए और वो खुद को बचा सके, ठीक है। तो ये माइकोबैक्टीरिया खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए खुद को प्रोटेक्ट करने के लिए मैक्रोफेज को रोक सकता है, ठीक है। तो रीमेन प्रोटेक्टेड इनसाइड मैक्रोफेज, ताकि वो उस मैक्रोफेज के अंदर क्या रह रह सके, प्रोटेक्टेड रह सके, रीमेन प्रोटेक्टेड इनसाइड मैक्रोफेज, ठीक है। अगर वो मैक्रोफेज बच गया, सॉरी बैक्टीरिया जो है वो बच गया तो वो मैक्रोफेज के अंदर जो है वो डॉर्मेंट स्टेज में चला जाएगा। डॉर्मेंट स्टेज में कैसे, ठीक है, जैसे कि हम बात करें कि वो बैक्टीरिया जो है उसके मैक्रोफेज के अंदर इंटर हो गया है, तो अब वो क्या है, वो उसके अंदर उसने मतलब पूरा सेव कर लिया है मैक्रोफेज के अंदर उसने। तो अब क्या होगा कि जब कभी वापस से उसी पर्सन की इम्यूनिटी जो है वो वीक होगी, ठीक है, इम्यूनिटी वीक होगी या फिर उसे कोई अदर प्रकार की बीमारी होगी, तो उसके कारण क्या होगा कि यह बैक्टीरिया जो है वो दोबारा एक्टिव स्टेज में आ जाएगा, क्योंकि उसे इम्यूनिटी वीक हो गई है तो वापस दोबारा एक्टिव स्टेज में आके उसको इन्फेक्शन कोज कर सकता है, उसके मल्टीप्लिकेशन को बढ़ा सकता है। जब तक वो मैक्रोफेज में रहेगा, डोरमेंट स्टेज में रहेगा, तब तक जैसे एक बैक्टीरिया है तो वो एक के अंदर रहेगा, उसके अंदर कोई मल्टीप्लिकेशन उसका नहीं होगा, ठीक है। उसके बाद में जब मैक्रोफेज उसका काम नहीं कर पाया है, मैक्रोफेज ने जितने बैक्टीरिया को किल करना था कर दिया है, बाकी बचे हुए बैक्टीरिया जो वो डोरमेंट स्टेज में है, तो उस मैक्रोफेज किल नहीं कर पाया तो और भी ऐसी बड़ी बड़ी सेल है जैसे सेल मीडिएट इम्यूनिटी जो है तो वो गेट एक्टिवेट एक्टिव होगी कि हमारा कोई एक बंदा जो है सैनिक जो है वो लड़ रहा है तो हमें उसे बचाने के लिए जाना है, तो ये सी एम आई जाएगी, सेल मीडिएट इम्यूनिटी ये एक्टिवेट होकर जाएगी सराउंड सेल फ्रॉम ग्रेन्युलोमा। तो ये जो मैक्रोफेज सेल है हमारी, ठीक है, ये मैक्रोफेज है तो उसके आसपास क्या है, इसके अंदर बैक्टीरिया है जो कि डॉर्मेंट स्टेज में पड़ा हुआ है, तो ये सेल मीडिएट इम्यूनिटी जाएगी और इसके आसपास इस तरीके से ग्रेन्युलोमा बना लेगी, ठीक है, इस प्रकार ग्रेन्युलोमा बना लेगी जिससे कि हमें सिम्टम्स शो होने लग जाएंगे। उसके बाद में स्टार्ट रेप्लिकेशन इन मैक्रोफेज। मैंने अभी आपको बताया कि मैक्रोफेज के अंदर बैक्टीरिया जो है वो क्या करेगा, मल्टीप्लिकेशन स्टार्ट कर देगा। कब? जब कभी उसी पर्सन की इम्यूनिटी जो है वो वीक होगी या फिर क्या होगा जिससे कोई कोई अदर प्रकार की बीमारी अगर उसे हुई है तो, ठीक है, तो डॉर्मेंट से वो फिर एक्टिव स्टेज में चला जाएगा, ठीक है। अब हम इसी स्टेज के बारे में बात करते हैं कि यह स्टेज जो है वो कितने टाइप्स की होती है। स्टेज ऑफ इन्फेक्शन यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म जब इंटर कर जाता है तो उसकी तीन इन्फेक्शन की तीन स्टेज होती है। फर्स्ट स्टेज होती है प्राइमरी, सेकंड होती है लेटेंट और थर्ड होती है एक्टिव स्टेज। फर्स्ट वन बात करते हैं प्राइमरी स्टेज की, तो entry of micro organism in alveoli exhibit symptoms one to two weeks, यानी कि जब माइक्रो ऑर्गेनिज्म की एंट्री हो जाती है, यानी कि ट्यूबरकल बैसिलाई या फिर Microbacterium Tuberculosis की एंट्री अगर आपकी ट्रैकिया एयरवे के थ्रू जो है वो एल्वोलाई में चली गई है माइक्रो ऑर्गेनिज्म, तो एक से दो वीक के अंदर वो सिम्टम्स शो करने लग जाएगा। तो first entry of micro organism यानी कि माइक्रो ऑर्गेनिज्म की एंट्री हुई है, फिर वो एल्वोलाई में गया है, सिम्टम्स शो होंगे, तो ये सब पहली बार हो रहा है, तो उसे हम क्या कहेंगे, प्राइमरी इन्फेक्शन। सेकंड है लेटेंट स्टेज। लेटेंट स्टेज में यानी कि वो माइक्रो ऑर्गेनिज्म आपकी बॉडी के अंदर इंटर हो गया है, उसके बाद वो बैक्टीरिया इन्फ्लक्ड बाय मैक्रोफेज, यानी कि बैक्टीरिया को कौन इन्फ्लक्ड कर लेता है, मैक्रोफेज। मैक्रोफेज क्या है, इम्यूनिटी सेल है। जब कब, कब जब कभी कोई बैक्टीरिया आपकी बॉडी के अंदर इंटर होता है तो उसके अगेंस्ट हमारी सेल जो होती है वो फाइट करने के लिए आती है। तो हमारी मैक्रोफेज सेल आती है इस बैक्टीरिया को किल करने के लिए, तो कुछ बैक्टीरिया को ये मैक्रोफेज जो होती है वो किल करवा कर देती है, बट कुछ बैक्टीरिया जो है वो किल नहीं कर पाती है और ये बैक्टीरिया जो है वो डॉर्मेंट स्टेज में चला जाता है। तो इसे हम कहते हैं लेटेंट स्टेज, यानी कि bacteria infected by macrophage and lives in dormant stage, ठीक है, ये डॉर्मेंट फेज में चला जाता है। और जब ये बैक्टीरिया डॉर्मेंट फेज में रहता है तो नो स्प्रेड ऑफ इन्फेक्शन, यानी कि इस इन्फेक्शन को ये स्प्रेड नहीं कर पाता है, इसका मल्टीप्लिकेशन जो है इसके अंदर नहीं होता है, बट ये उसके अंदर बट उसके अंदर रहता है, किसके अंदर, मैक्रोफेज सेल के अंदर, ठीक है। उसके बाद में थर्ड स्टेज आती है एक्टिव स्टेज, यानी कि immune system weak, bacteria multiply and make you risk show symptoms, यानी कि एक्टिव स्टेज यानी कि ये मैक्रोफेज के अंदर ये बैक्टीरिया जो है वो डोरमेंट फेज में पड़ा हुआ है। जब कभी उस पर्सन के जिसके अंदर ये बैक्टीरिया आया हुआ है, अगर उस पर्सन की इम्यूनिटी वीक होती है तो किसी भी अदर बीमारी होती है, जैसे एचआईवी हो गया है तो एचआईवी में क्या होता है, इम्यूनिटी वीक हो जाती है, या फिर कोई अदर बीमारी के कारण अगर उसकी इम्यूनिटी वीक हो गई है तो वो बैक्टीरिया क्या हो जाता है, एक्टिव स्टेज में आ जाता है। जो डॉर्मेंट फेज में रखा हुआ है वो बैक्टीरिया एक्टिव स्टेज में आ जाता है, उसकी मल्टीप्लिकेशन चालू कर देता है और अगर मल्टीप्लिकेशन को बढ़ा देता है तो आपको रिस्क जो है वो बढ़ जाती है किसकी, पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस की, ठीक है। और शो सिम्टम्स सिम्टम्स शो करने लग जाता है और अगर रिस्क ज़्यादा सीवियर हो सकती है तो वो ब्लड सिस्टम के थ्रू आपके अदर ऑर्गन को जैसे ब्रेन, लंग्स, किडनी को भी इफेक्ट कर सकता है, ठीक है। तो ये स्टेज ऑफ इन्फेक्शन आपको अच्छे से समझ में आ गई होगी। अब हम बात करते हैं रिस्क फैक्टर के बारे में। रिस्क फैक्टर यानी कि किससे रिस्क जो है वो आपको ज़्यादा हो सकती है, स्पूटम पॉजिटिव पेशेंट, ठीक है। जिस पेशेंट का स्पूटम पॉजिटिव है, अगर उस पेशेंट के कांटेक्ट में अगर कोई नॉन इन्फेक्टेड पेशेंट आया है, ठीक है, तो उसको रिस्क जो है वो ज़्यादा हो सकती है। या फिर low cell immunity, low cell mediated immunity, यानी कि कोई ऐसा पेशेंट जिसमें कि जिसका एचआईवी पॉजिटिव है या फिर पोस्ट ट्रांसप्लांटेशन हुआ है, पोस्ट ट्रांसप्लांटेशन यानी कि कोई ऑर्गन का ट्रांसप्लांटेशन अगर किया है कुछ समय पहले, तो उस कंडीशन में क्या होता है कि आपकी इम्यूनिटी जो होती है वो वीक करनी पड़ती है। वीक इसलिए करनी पड़ती है क्योंकि अगर आप ऑर्गन का ट्रांसप्लांटेशन कर रहे हो तो उस कंडीशन में क्या होगा, अगर स्ट्रॉन्ग आपकी इम्यूनिटी होगी तो वो ऑर्गन को रिजेक्ट भी कर सकती है। इसलिए हमें पहले से ऑर्गन ट्रांसप्लांटेशन करने से पहले इम्यूनिटी को वीक करना होता है और उस कंडीशन में आपको ये बीमारी भी आपके ऊपर हावी हो सकती है। या फिर रीनल फेलियर हो गया हो, या फिर डायबिटीज़ हो, या फिर आप स्मोकिंग करते हो तो उस कंडीशन में भी हो सकता है। या फिर आपने कोई ऐसी ड्रग ली हो जो कि आपकी इम्यूनिटी को वीक करती हो, अल्कोहल अगर ली हो तो उस कंडीशन में भी इम्यूनिटी वीक होती है, तो उस कंडीशन में भी आपको रिस्क जो है वो बढ़ जाती है। या फिर एल्डरली पीपल, एल्डरली पीपल यानी कि जो ओल्ड एज वाले होते हैं उसकी उनकी इम्यूनिटी जो है वो ऑलरेडी पहले से वीक होती है, तो वीक इम्यूनिटी होने के कारण आपको ट्यूबरकुलोसिस के चांसेस जो है वो बढ़ जाते हैं। तो ये सारी कंडीशन है जिसमें आपको ट्यूबरकुलोसिस की रिस्क जो है वो ज़्यादा बढ़ सकती है। उसके बाद में आपको क्या क्या सिम्टम्स जो है वो शो हो सकते हैं, तो आपको फर्स्ट वन जो है वो कफ हो सकता है, ठीक है। कफ में वो कफ जो आपका ड्राई भी हो सकता है, उसमें म्यूकोपॉपुलर भी हो सकता है, म्यूकस हो सकता है, या फिर ब्लड भी देखने को मिल सकता है। और ये सिम्टम्स आपको तीन वीक के अंदर देखने को मिल जाते हैं। उसके बाद में फीवर हो सकता है, नाइट स्वेट हो सकती है, पसीना आ सकता है, थकान लग सकती है, फैटिग हो सकता है, आपका वेट जो होता है वो लॉस हो सकता है, ठीक है। लॉस ऑफ एपेटाइट, अगर भूख कम लगेगी तो वेट भी लॉस होना ही है, ठीक है, तो भूख भूख नहीं लगेगी आपको। उसके बाद में चेस्ट पेन हो सकता है। चेस्ट पेन होने के बाद में फ्लूइड अराउंड लंग्स, आपके जो लंग्स है उसके आसपास जो है वो फ्लूइड भरा हुआ हो सकता है। उसके बाद में इनलार्ज हो सकते हैं lymph node, lymph node enlarge हो सकते हैं। उसके बाद में ब्रीदिंग डिफिकल्टी भी आपको हो सकती है। तो ये सारे सिम्टम्स जो है आपको शो हो सकते हैं। रिस्क में आपको क्या क्या किस कंडीशन में आपकी रिस्क जो है उसकी बढ़ सकती है और स्टेज क्या क्या होती है, आई होप आप ये आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब हम बात करते हैं इसके लेबोरेटरी डायग्नोसिस के बारे में।
लेबोरेटरी डायग्नोसिस की हम बात कर रहे हैं तो सबसे पहले हम इसमें देखेंगे स्पेसिमेन कलेक्शन। स्पेसिमेन हमें इसमें क्या लेना है तो स्पूटम लेना है। अगर पल्मोनरी ट्यूबरकुलोसिस है, in pulmonary tuberculosis two sputum sample are required. Sputum यानी कि जो खकार होती है, ठीक है, वो इसमें स्पेसिमेन की ज़रूरत रहती है और उस पर हम दो प्रकार के स्पेसिमेन लेते हैं, एक तो स्पॉट सैंपल और लेते हैं एक अर्ली मॉर्निंग सैंपल, ठीक है। तो स्पॉट सैंपल जो होता है वो जब पेशेंट जो है वो जाँच करवाने के लिए आता है तो सेम डे में यानी कि उसी वक्त हम इसका सैंपल लेते हैं जो स्पूटम लेते हैं। उसके बाद में सेकेंड डे अर्ली मॉर्निंग जब पेशेंट सुबह उठता है तो हम इसको कंटेनर दे दे के भेजते हैं जब वो यहाँ पे टेस्ट करवाने के लिए आता है, जहाँ पे भी जिस भी सेंटर पे वो जाए, ठीक है, तो वहाँ से एक कंटेनर और दिया जाता है, उसमें वो अर्ली मॉर्निंग यानी कि जब सुबह उठता है तो उस वक्त वो सैंपल को लेता है, ठीक है, तो वो हम उसे नेक्स्ट डे लेते हैं। उसके बाद डायरेक्ट माइक्रोस्कोपी की बात करें तो अब हमने स्पुटम का वो सैंपल ले लिया है। उसके बाद में हम क्या करते हैं, उसकी स्टेनिंग करते हैं, उसका स्मीयर बनाते हैं, फिक्स करते हैं, फिर स्टेनिंग करते हैं, फिर उसकी माइक्रोस्कोपी में हम देखते हैं। तो डायरेक्ट माइक्रोस्कोपी कैसे करते हैं, उससे पहले हम उसमें जिल नेल्सन स्टेनिंग यानी कि जिल नेल्सन टेक्निक होती है जिसमें हम स्टेनिंग करते हैं, स्मीयर मैंने अभी जो बताया स्मीयर बनाते हैं, इस प्रकार का स्मीयर बनाते हैं, फिर उसको फिक्स करते हैं, फिक्स करने के बाद स्टेन करते हैं, ठीक है। तो इसी प्रकार इसे जिल नेल्सन स्टेन होती है, फ्लूरोसेंस स्टेनिंग होती है, ओरामाइन रोडामाइन स्टेनिंग, इन सब के बारे में जेडएन स्टेनिंग का वीडियो मैं बना चुकी हूँ, आप वो वहाँ पे जाके देख लेना। उसके बाद में फ्लूरोसेंस ओरामाइन ये भी हम आगे पढ़ेंगे इसके बारे में डिटेल में। अभी बस मैं इसका शॉर्ट में इनके नाम बता देती हूँ कि कौन कौन से स्टेनिंग के द्वारा हम इसकी माइक्रोस्कोपी कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद में कल्चर मेथड, कल्चर मेथड में हम जो सबसे most important point of view main exam and competitive exam कि Microbacterium Tuberculosis को डिटेक्ट करने के लिए हम कौन से कल्चर मीडिया का यूज़ करते हैं, तो लोवन स्टेन जेंसन मीडियम जिसे हम एलजे मीडियम भी कहते हैं, इसका यूज़ करते हैं। कल्चर मीडिया में हम क्या करवाते हैं, ग्रो करवाते हैं बैक्टीरिया की, देन उसके बाद उसको डिटेक्ट करते हैं, मीडिया यूज़ करते हैं, उसमें हम बैक्टीरिया को डालते हैं, फिर उसकी ग्रो उसकी मल्टीप्लिकेशन होती है उसके अंदर, ठीक है। उसके बाद एक और आता है बैक्टेक यानी कि M G I T tube, microbacterium growth mycobacteria growth tube, ठीक है, इंडिकेटर ट्यूब। तो ये एक ऑटोमेटेड मेथड है, जो एक ट्यूब होती है उसके अंदर हम बैक्टीरिया की ग्रो करवाते हैं, ठीक है। सेकंड से ट्यूबरकुलिन स्किन टेस्ट जिसे हमें हम मोन्टॉक्स टेस्ट भी कहते हैं, ठीक है। ट्यूबरकुलिन स्किन टेस्ट में हम यूज्ड फॉर लेटेंट टीबी यानी कि मोन्टॉक्स टेस्ट जो होता है हम लेटेंट टीबी के लिए यूज़ करते हैं। इसमें हम प्रिपरेशन पीपीडी यानी कि प्रोटीन प्यूरिफाइड डेरिवेटिव यूज़ करते हैं, जो बैक्टीरिया है उसके अंदर से प्रोटीन को प्यूरिफाइड किया जाता है, ठीक है, और उसको इंजेक्ट किया जाता है, उससे हम डिटेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में zero point one M L of PPD यानी कि जो पीपीडी होती है zero point one M L की होती है, इसमें हमें वन टी यू यानी कि वन टी यू tuberculosis unit जो है वो is inject into forearm, यानी कि जो भी टेस्ट करवाने के लिए आता है तो उसमें उसके लिए हमें क्या यूज़ करना है, one T U tuberculosis unit use करना है, उसको हम फोर आर्म पे इंट्राडर्मली इंजेक्ट करते हैं, ठीक है। इसकी सीरिंज होती है उसके द्वारा, तो इंट्राडर्मली उसको इंजेक्ट करते हैं, उसके बाद में इसको ऑब्जर्व करेंगे after 48 to 72 our, यानी कि हमने जो मॉन्टक्स टेस्ट के अंदर से सिरिंज से उसको वन टी यू को लगा दिया है फोर आर्म पे। इंट्राडर्मली लगाने के बाद हम ऐसे हल्का सा राउंड बना देते हैं जहाँ पे हमने लिखा लगाया है। यहाँ पे जहाँ हम ये इंजेक्ट करते हैं वहाँ पे हल्का सा उभार टाइप से आ जाता है छोटा सा। उसके बाद में हम इस तरीके से राउंड बना देते हैं ताकि हमें पता चले कि हाँ इस जगह हमने लगाया था। फिर नेक्स्ट 48 टू 72 आवर के अंदर हमें वो ऑब्जर्व करना रहता है। तो जब हम वो ऑब्जर्व करते हैं तो उसको मेज़र करते हैं, उसकी विड्थ को मेज़र करते हैं। अगर 10 एम एम से ज़्यादा अगर आपको दिख रहा है, फिर इसको साइज जो है जहाँ पे हमने लगाया था उसको हम मेज़र करेंगे कि ये कितना फैला हुआ है, रेडनेस आ जाती है उस पर और उभार आ जाता है अगर पॉजिटिव होता है तो, ठीक है। तो अगर टेन एम एम से ज़्यादा आपको दिख रहा है या टेन एम एम के लगभग दिख रहा है तो वह पॉजिटिव है। सिक्स टू नाइन एम एम के लगभग दिख रहा है तो इक्विवोल इक्विवोकल है। इक्विवोकल यानी कि पॉजिटिव हो भी सकता है या नेगेटिव भी है या पॉजिटिव भी है, कंफर्म नहीं है, ठीक है। और अगर फाइव एम एम है तो फाइव एम एम में नेगेटिव है, ठीक है, क्लियर है। तो जब अगर पॉजिटिव होता है तो यहाँ पे हल्की सी रेडनेस आ जाएगी, उसके साथ में वो उभार भी आ जाएगा यहाँ पे, और उसको हम मेजर करके बता सकते हैं कि ये मॉन्टॉक्स टेस्ट जो है ये पॉजिटिव है या नेगेटिव है। देन हम और कुछ ऐसे सिस्टम आ गए हैं जिसके द्वारा हम ये डायग्नोसिस कर सकते हैं कि हाँ ट्यूबरकुलोसिस है या नहीं, तो वो देखते हैं उन सिस्टम के बारे में। हाँ, तो कुछ ऐसे सिस्टम कौन से आए हैं, तो automated real time PCR polymerase chain reaction के द्वारा, तो जैसे कि जीन एक्सपर्ट जिसे हम सीबी नाट यानी कि चीफ बेस्ट नाट, ठीक है, ये एक ऐसा सिस्टम है जिसके द्वारा हम दो घंटे में ये टेस्ट लगा सकते हैं और डिटेक्ट कर सकते हैं कि ट्यूबरकुलोसिस है या नहीं। या फिर एक और ट्रू नाट आई है जिसमें one four to four sample at a time, यानी कि एक बार में हम एक से चार सैंपल इसमें इसके अंदर डिटेक्ट कर सकते हैं। उसके बाद में बात कर रहे हैं रेजिस्टेंट की, तो ये बैक्टीरिया जो होता है रेजिस्टेंट होता है at sixty degree Celsius in fifteen to twenty minute. अगर हम इसे पंद्रह से बीस मिनट तक सिक्सटी डिग्री सेल्सियस पे रखें तो ये बैक्टीरिया किल हो सकता है, ठीक है, क्लियर है। आई होप आपको Microbacterium Tuberculosis जो है वो अच्छे से समझ में आ गया होगा। Please subscribe and like, thank you.